Good evening. आज हम लोग जो चैप्टर ले रहे हैं वो है the Portrait of a Lady, chapter number 11, <clears throat> class 8 का। एंड इसके राइटर हैं फेमस नॉवलिस्ट kushwant singh. ओके, सबसे पहले कनेक्ट करेंगे कि tell us about one of your grandparents and and what all you like about her और हिम। <clears throat> तो जैसे आपके दादा दादी या नाना नानी के बारे में बताने के लिए बोला गया है और उनकी क्या बात जो थी वो आपको अच्छी लगती थी। तो इस तरह से आपको चैप्टर के साथ कनेक्ट करने की कोशिश की, बिकॉज चैप्टर जो है उन्हीं लोगों के बारे में है। Reflect in what ways are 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 grandparent different from the parents in the way they treat you. Why do you think our grandparents treat you the way do do they do. तो हमारे पेरेंट्स, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स जो होते हैं, दोनों का ट्रीटमेंट अलग होता है हमारे मतलब बच्चों की तरफ। तो पेरेंट्स थोड़े रिस्पॉन्सिबल वे में और थोड़ा कभी डिसिप्लिन वे में उनको कुछ समझाते हैं, सिखाते हैं। बट ग्रैंड पेरेंट्स हमेशा लविंग रहते हैं और वो कुछ सिखाते भी हैं तो बड़े प्यार से सिखाते हैं। तो आपका भी कुछ ऐसा एक्सपीरियंस हो सकता है। Imagine write an interesting conversation in which you are teaching your grandparents something new. तो कभी कभी क्या होता है, हम स्कूल से पढ़ के आते हैं या कुछ ऐसा इंसिडेंट हो जाता है जिससे हमको कुछ लर्निंग होती है और वो सेम चीज़ हम उनको भी बताना चाहते हैं। या आजकल के बच्चे कुछ मोबाइल में भी अपने ग्रैंड पेरेंट्स को सिखाते हैं कि फेसबुक में कैसे अपना ये बनाना है या व्हाट्सअप कैसे करना है या ऑल दोज थिंग्स। तो आप भी अपना ऐसा इंसिडेंट कुछ बता सकते हैं। सो बिफोर यू रीड, मैं kushwant singh जी का चैप्टर जो ये दिया है उसका उन kushwant singh जी का इंट्रोडक्शन इसमें दिया है। He was an Indian journalist and author. After completing his school, Singh went to the prestigious St. Stephen's College, Delhi University, and later studied law at the King's College, uh, London. Okay. Inspired by the horrifying event during the partition of India in 1947, he wrote the first novel, Train to Pakistan, in 1956. तो ये उनका इंट्रोडक्शन दिया जा रहा है। He also wrote a comprehensive story of the Sikh community titled The History of the Sikhs. Okay. His other major works include The Mask of Vishnu and the other stories, Truth, Love and the Little Malice, and The Sunset Club. In 2007, he was awarded the Padma Vibhushan for his life's work. Okay. तो सिंपल सा इंट्रोडक्शन इनका था। अब चैप्टर के बारे में बोल रहे हैं। The Portrait of Lady is taken from the short story collections The Mark of Vishnu and Other Stories. The Kushwant Singh wrote in simple English using a good quantity of humour and irony in his writing. तो किस तरह से वो ह्यूमर भी इन्वॉल्व करते हैं, थोड़ी आयरोनी भी इसमें इन्वॉल्व करते हैं। The story is a biographical sketch of the writer grandmother. तो थोड़ा उन्होंने अपने ग्रैंड मदर को इसमें इन्वॉल्व किया है and show the relationship he enjoyed with her. तो ये उनके साथ वो उन्होंने किस तरह से टाइम बिताया था, किस तरह का, ये सब इसमें उन्होंने चैप्टर में बताया है। अब रीड करते हैं।
My grandmother, like everybody's grandmother, was an old woman. Okay, uh, she had been old and wrinkled for the 20 years that I had known known her. तो जैसे बाकी लोगों की grandmother होती, उनकी grandmother उसी तरह की थोड़ी ओल्ड थी और उनके चेहरों पे झुर्रियाँ पड़ी हुई थी और 20 साल से वो उसको ऐसे ही देख रहे थे कि उनके चेहरों पे झुर्रियाँ पड़ी हुई और वो हमेशा ओल्ड ही दिखती थी। People said that she had once been young and pretty and had even had a husband. तो लोग बोलते हैं कि पहले वो यंग थी और उनके बहुत सुंदर भी थी और उनके हस्बैंड भी थे। Okay, but that was so hard, that was hard to believe. My grandfather's portrait hung above the mantelpiece in the drawing room. But उसको बिलीव नहीं होता था कि उसके ग्रैंडफादर की फ़ोटो जो थी वो मेंटल पीस जो है एक फायर प्लेस जो चिमनी होती है उसके ऊपर टंगी रहती थी। He wore a big turban and loose fitting clothes. His long white beard covered the best part of this of his chest and he looked at least a hundred years old. तो वो इसलिए बिलीव नहीं कर पा रहा था कि वो इतने बुढ़े दिखते हैं, कम से कम सौ साल के दिखते हैं, बड़ी बड़ी दाढ़ी है, बड़ी सी उन्होंने साफा पहन रखा है, टर्बन पहन रखी है और लूज फिटिंग जैसे क्लोथ्स हैं। He did not look the sort of person who would have a wife or children. वो ऐसे लगते ही नहीं थे कि उनके कोई वाइफ या चिल्ड्रन होगी। वो उनको ऐसा लगता था, he looked as if he could only have lots and lots of grandchildren. वो ऐसे ही लगते थे जिसके उनके बहुत से बहुत सारे पोते पोती पोती हों या ऐसे ही हो करके बहुत सारे हों। As of my grandmother being young and pretty, the thought was almost revolting. तो जो उनकी जो grandmother की बात हो रही है कि भाई वो भी यंग और प्रिटी थी, वो भी एकदम से उसको बिलीव नहीं हो रहा था। She often told us of the games she used to play as a child. वो कभी कभी अपने गेम्स के बारे में बताती थी जो वो बच्ची जब वो छोटी थी जो खेलती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part and we treated like the fables on the of the prophet she used to tell us. और इसको पर भी उसको बिलीव नहीं होता था, वो भी इनको uh, ऐसे समझते थे जैसे कोई वो स्टोरी सुना रही है, जैसे वो फैबलेस के बारे में मतलब स्टोरी सुना रही है किसी प्रोफेट्स की जो वो सुनाया करती थी। तो वो बिलीव नहीं करते थे कि वो कुछ गेम खेल खेला भी करती हो, क्योंकि वो इतनी बुढ़ी थी एंड वो कभी उनको विश्वास नहीं हुआ कि कभी वो यंग भी होगी और कभी बच्ची भी रही होगी। She had always been short and fat and slightly bent. Her face was a crisscross of wrinkles running from everywhere to everywhere. Crisscross मतलब मतलब उनके पूरे चेहरों पे झुर्रियाँ ही झुर्रियाँ थी। No, we were certain she had always been as we had known her. तो उनको बिल्कुल एकदम ऐसा यकीन था कि वो हमेशा ऐसी सी बुढ़ी रही होगी, क्योंकि उन्होंने हमेशा उसको ऐसे ही देखा था, उनको ऐसे ही देखा था। Okay, old so terribly old that she could not have grown older. इतनी ओल्ड थी कि और इससे ज़्यादा बुढ़ी हो भी नहीं सकती थी, ऐसा लग रहा था।
And has stayed at the same age for twenty years, और ऑलमोस्ट बीस साल से वो ऐसे ही दिख रही थी। She could never been pretty but she was all beautiful. वो कभी प्रिटी नहीं होगी, हमेशा वो ब्यूटीफुल ही है। She hop, hobbled about the house in the spotless white with one hand resting on her waist to balance her stoop. Hobbled का मतलब वॉक विद डिफिकल्टी, मतलब जो बुढ़े थे तो थोड़ी डिफ़िकल्टी के साथ चलती थी। टू बैलेंस हर स्टूप का मतलब वो है कि जिनकी बॉडी झुक जाती है आगे की तरफ, तो अपने आप को बैलेंस करने के लिए एक हाथ अपनी कमर पर रखती थी। Okay, and and the other telling the sorry, दूसरा हाथ जो था उनका अपनी माला पे रहता था, जो उसकी माला में जो बीड्स रहती थी, जो मोती रहते थे, उनको काउंट करने के लिए वो लगी रहती थी। ओके, हाँ, या Her silver locks were scattered untidily over her pale, puckered face and her lips constantly moved in an unaudible prayer. और उसकी जो मतलब बाल जो थे उनके फेस पे आते रहते थे। पुकर्ड फेस का मतलब यहाँ दिया समथिंग फॉर्म स्मॉल फोल्ड्स जो ऐसे बनता है, और इनऑडिबल मतलब जो सुनाई न दे, वो मरमर करती रहती थी अपनी प्रेयर प्रेयर्स को, जैसे कोई श्लोक बोलते हैं या अपनी कुछ पूजा करते रहते हैं ना, उस तरह की वो प्रेयर्स बोलती थी। Yes, she was beautiful. She was like the winter landscape in the mountain and an, an expanse of a pure white seren- serenity breathing peace and contentment. वो ब्यूटीफुल थी और उनका उनको देख के ऐसा लगता था जैसे आ, उनका लैंडस्केप पूरा जैसे बर्फ़ से ढक जाता है। एक्सपेंस मतलब वाइड एरिया ऑफ प्योर सेरेनिटी का मतलब दिया कामनेस एंड पीसफुलनेस, और कंटेंटमेंट का मीनिंग दिया सेटिस्फेक्शन के साथ उनका पूरा फेस ऐसा दिखता था। My grandfather and I were good friends. My, pa- my parents left me with her when they went to live in the city and we were constantly together. तो जब वो जो ये बच्चा था, kushwant Singh जो बच्चे थे, तो उनके पेरेंट्स ने अपनी grandmother के साथ, इनकी grandmother के साथ उनको छोड़ दिया था और वो सिटी चले गए थे। ओके, देन नेक्स्ट आता है या she used to make me up in the morning, wake me up in the morning, get me ready for school, and she said her morning prayer in the monotonous sing song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. तो वो उसको सुबह सुबह तैयार करती थी और साथ ही साथ अपनी प्रेयर गाती रहती थी सिंगिंग वे में, हमेशा मोनोटोनस मतलब एक जैसी। एंड वो सोचती थी कि कभी मुझे भी ये सब याद हो जाएगी। I listened because I loved her voice but never bothered to learn it. Then she would fetch my fetch me wooden slate which she had already washed and plastered with a yellow chalk, a tiny earthen ink pot and a red pen. Okay, but इसने कभी भी उसको प्रेयर को सीखने की कोशिश नहीं करी। वो उसको जो अपनी सारा जो स्टेशनरी जो बुक्स होती है उसको स्लेट और ये सब उसको तैयार करके देती थी, पेन और ये सब।
Okay, after a breakfast of a thick uh, stale chapati with a little butter and sugar spread on it, we went to school. She carried several st- uh, stale chapati with her in for the village dogs. तो उसको एक वो सूखी हुई चपाती देती थी, उस पर वो बटर लगा देती थी एंड थोड़ी सी चीनी चीनी छिड़क देती थी और वो साथ में जाते थे बहुत सारी और चपाती लेके फॉर दी विलेज डॉग के लिए। Okay, my grandfather, grandmother always went to the school uh, with me because the school was attached to the temple and the priest taught us the alphabet and the morning prayer. तो वो जो थी grandmother जो उसके साथ साथ ही जाती थी क्योंकि जो स्कूल जो था temple के साथ ही अटैच था और जो वहाँ के पुजारी थे उनको अल्फ़ाबेट मतलब कुछ क्या क्या करना और ये सब सिखाते थे और मॉर्निंग प्रेयर भी सिखाते थे। Okay While the children sat in the rows on the either side of the veranda singing the alphabet or, or the prayer in the chorus, my grandmother sat inside reading the scriptures. जब बाकी जब बच्चे जो थे वहाँ पे ये सब सीखते थे या तो प्रेयर और ये सब जो अल्फ़ाबेट सीखते थे तो उसकी grandmother जो थी अंदर वरांडा में बैठ के अपनी जो होली बुक जो वहाँ पे रहती है वहाँ पे वो पढ़ती थी। When we both had finished, we would walk uh, back together. जब दोनों की क्लास मतलब जो ये, ये दादी अम्मा जो थी वो जब पूरा अपनी पढ़ लेती थी और इसकी स्कूल ख़त्म हो जाती थी तो वापस घर आते थे। The village dogs would meet us at the temple door. Okay, they followed us to our home, growling and fighting with each other, each other for the chapati we threw to them. फिर उनके साथ वो विलेज के डॉग्स भी आ जाते थे और चपाती खाते रहते थे, गुर्राते और फाइटिंग करते हुए ईच अदर के साथ में उनके साथ साथ आ जाते रहते। When my parents were comfortably settled in the city, they sent for us, and that was the turning point in our friendship. Although we shared the same room, my grand- grandmother no longer came to school with me. तो जब वो उनके जो पेरेंट्स जो थे kushwant singh जी की जब अच्छे सेटल हो गए तो वो पैसे भेजने लगे और ये पैसे भेजने के साथ ही ये इनका एक टर्निंग पॉइंट आ गया ये इनकी फ्रेंडशिप में। किस किस की फ्रेंडशिप में? इनकी grandmother और kushwant singh जी की। ऑल्दो दोनों का रूम शेयर रूम था बट उसकी जो वो grandmother थी वो उनको स्कूल छोड़ने नहीं आती क्योंकि I used to go to an uh, English school in the motor bus. There, there were no dogs in the street and she took to the feeding sparrows in the courtyard or of her city house. तो उसके बाद जो वो मोटर में जाने लगा, English school में जाने लगा तो grandmother ऑब्वियसली उनके साथ नहीं आती थी और जो डॉग भी थे स्ट्रीट में नहीं रहते तो ये अपने चिड़ियाओं को खिलाने लगी। As the year rolled by, we saw less of each other for some time. She continued to wake me up and get me ready for the school. और वो थोड़े थोड़े जैसे साल बीतने गए दोनों एक दूसरे से कम बात करते थे और फिर भी वो उसको उठा के रेडी करती थी। When I came back, she would ask me what the teacher has taught. I would tell her English words and little things of Western science and learning. तो जब वो वापस आते थे तो वो टीचर ये जो grandmother जो थी उसकी जो दादी थी वो उसको पूछती थी कि तुमने क्या कि वो इंग्लिश और मॉडर्न साइंस की चीज़ें बताते थे उनको। क्या बताते थे?
The law of gravity and Archimedes principle and the world being round etcetera, this made her unhappy. तो ये सब चीज़ें उसको पता है, जैसे आर्क ये सब प्रिंसिपल उसको बताते थे, वो उसको अच्छे नहीं लगते थे। She would not help me with my lesson. She did not believe in the things they taught at the English school and was distressed that there was no teaching about God and the, uh, and the scriptures. तो ये उनको अच्छा नहीं लगता था कि English medium के स्कूल की उनकी पढ़ाई उनको अच्छा नहीं लगती थी, क्योंकि भगवान के बारे में कुछ नहीं बताते थे और, और कुछ अच्छी बुक्स के बारे में जो भगवान के बारे में होती वो नहीं बताते थे। One day I announced that, uh, that we were being given music lessons. She was very disturbed. To her, music had immo- immoral associations and it was the monopoly of beggars and not meant for gentlefolk. तो एक दिन kushwant singh जी आके बताया कि भाई हमको म्यूज़िक क्लासेस बता रहे हैं, तो वो बहुत खुश नहीं हुई। वो बोली कि म्यूज़िक जो है, गाना बजाना खाली भिखारियों का काम है, ये अच्छे लोगों का काम नहीं है। She said nothing, but her silence meant her disapproval. She rarely talked to me after that. Okay. Uh, when I went to the university, I was uh, given a room of my own. But the, com- the common link of friendship was snapped. My grandma, grandmother accepted her seclusion with her with resignation. तो वो यूनिवर्सिटी जब गया तो उसको सेपरेट रूम दे दिए गए kushwant singh जी को। द कॉमन जो लिंक जो था वो टूट गया उनके बीच में, क्योंकि पहले रूम शेयर करते थे, अब रूम शेयर नहीं कर रहे हैं। बट फिर भी grandmother ने उसका सिक्लूशन का मतलब the state having little contact with people, वो अपने में रहने लगी। She rarely left her spinning wheel to talk to anyone. तो हमेशा वो अपना जो स्पिनिंग व्हील जो रहता था, जिससे धागा कतरते हैं और धागा बनते हैं, वो उसमें उसी में बिजी रहती थी। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayers. Okay. Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows while she sat in the veranda breaking the bread into little bits, hundreds of little bits, uh, little birds collected. Okay, uh, uh, around her, creating a veritable uh, bedlam of uh, chirping. तो वो जो, जो उसकी दादी अम्मा जो थी वो अपने में ही बिजी रहने लगी। फिर वो अपने चिड़ियाओं को छोटे छोटे रोटी के टुकड़े देने लगी और चिड़िया जो है उनके चारों तरफ आके बैठ जाती थी। Some came and perched, uh, some came and perched on her legs, uh, others on her shoulders, some even sat on her head. She smiled but never shooed them away. It used to be the happiest half an hour of the day for her. तो कुछ चिड़िया उसके पैरों में आ जाती थी, कुछ उनके सर पर चढ़ जाती थी, कुछ शोल्डर पर आ जाती थी, बट वो कभी भी उनको भगाती नहीं थी, थी। ये उनका बहुत हैप्पीएस्ट मोमेंट रहता था। When I decided to go abroad for further study, I was sure my grandmother would be upset. I would be away for 5 years, and at her age, one would one could never tell, but the grandmother could. She was not even sentimental. तो जब उसको फ़ौरन जाना पड़ा तो वो बड़ा वो दुखी हुआ कि ये उनको कैसे वो बताएगा।
एंड बट फिर भी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ठीक है जाओ करके, और वो बिल्कुल भी सेंटिमेंटल नहीं हुई। She came to see me off at the railway station but did not talk to show any emotion और शो एनी इमोशंस। वो रेलवे स्टेशन पे भी आई उनको छोड़ने पर बात नहीं किया और कुछ इमोशंस भी उन्होंने नहीं दिखाए। Her lips moved in prayer, her mind was lost in prayer, her finger was busy telling the beads of the rosary. Rosary means जो माला वो घुमाती रहती थी हाथ में, मोतियों की माला। Silently she kissed my forehead and when I left I cherished the moist, moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. Okay, हाँ, तो बट बट उन्होंने बाद में उसको इन फोरहेड में किस दिया और ये, ये थोड़ा उसको उनको अच्छा भी लगा और उसको kushwant singh जी सोचे कि शायद हो सकता है ये हमारे बीच में लास्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट हो, क्योंकि वो पाँच साल के लिए जा रहे थे। But that was not so. After 5 years I came back home and what was met by her at the station and she did not look at the old. But ऐसा नहीं हुआ, वो पाँच साल के बाद जब वापस आए तो उनको एकदम वैसी की वैसी दादी अम्मा वैसी की वैसी दिखी। She did not look a day older. She, she still had no time for words, and while she clasped me in her arms, I could hear her reciting her prayers. Even on the first day of my arrival, her happiest moments were with her sparrows, whom she fed longer, and with the frivolous books. Okay, आ, फिर भी उन्होंने आके देखा कि जब वो उनकी दिनचर्या वैसी की वैसी रहती थी, पहले उन्होंने उसको गले लगाया एंड वो अपनी प्रेयर करती रहती थी, फिर वो आके अपनी बर्ड्स को वैसे की वैसी वो जो दाना देती थी वैसे की वैसी देती रही। तो इस तरह की उनकी दिनचर्या इंदी ऐसी चलती रही। In the evening a charge change came over. She did not pray. She collected the का the woman of the neighbourhood, okay, called an old drum and started to sing. तो बट उन्होंने शाम में उन्होंने कुछ औरतों को बुला लिया और उन्होंने कुछ गाना बजाने लगी, मतलब संगीत टाइप का। For several hours she thumped the sagging skin of the dilapidated drums and sang for the homecoming of the warriors. वो बहुत घंटों तक इसी तरह से उनको ड्रम को मतलब ढोलक बजा बजाती रही और वो जो वॉरियर्स जो घर आते हैं वापस, जो सैनिक जो घर आते हैं उनकी याद में मतलब इस तरह का एक कुछ लोकगीत गाती रही। Uh, we had to persuade her to stop to avoid uh, over overstraining. That was the first time since I known her that she did not pray. तो उन्होंने बड़ी जिद करके उनको वहाँ से उठाया क्योंकि पहली बार उन्होंने इस तरह से काम किया था और उन्होंने पहली बार ही प्रेयर नहीं करी थी। The next morning she was taken ill. It was a mild fever and the doctor told us it would go, but my grandmother thought, thought differently. She told us that her end was near. और नेक्स्ट मॉर्निंग उनको फीवर आ गया, डॉक्टर को बुलाया गया, डॉक्टर बोला कि कोई बात नहीं, ये तो ठीक हो जाएगा। उनको पता पड़ गया। grandmother उन्होंने कुछ और सोचा कि नहीं ये मेरा लास्ट दिन है क्योंकि मैंने कल प्रेयर नहीं करी थी। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of the her life she had omitted to pray, she was going to waste, uh, she was going to waste any more time talking to us. और फिर वो बिना भी कुछ टाइम वेस्ट किए अपनी प्रेयर में चली गई। We protested, but she ignored our protest. She lay peacefully in the bed praying and us, telling her beads. वो बेड में लेट गई और प्रेयर करने लगी और अपनी माला जपने लगी।
Even, even before we can we could suspect, her lips stopped moving and rosary fell from her lifeless fingers. A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. Or finally, she was dead. We lifted her off uh, the bed and as is uh, customary laid her on the ground and covered her with a red shroud. After a few hours of mourning, we left her alone to make arrangement for her funeral in the evening. Uh, we went we went uh, uh, the uh, crematorium. The sun was setting and lit her room and veranda with a blaze of golden light. Okay वो तैयारियाँ करने के लिए चले गए और सन जो था वो सेट हो रहा था, पूरा रूम उस लाइट से वरांडा में आग चुका था। We stopped half in the courtyard courtyard में थोड़े रुके। All over the veranda and her room, right up in the where she lay she lay dead and stiff, wrapped in the red shroud, thousands of sparrows sat scattered on the floor. There was no chirping. We felt sorry for the birds and the mother fetched some bread for them. Okay. Uh, she broke into little crumbs and way and the way my grandmother used to and threw it them. The sparrow took no notice of the bread. The sparrow took no notice of the bread. When we carried my grandfather's corpse off, uh, they flew away quietly. Next morning, the sweeper uh, swept the bread crumbs into a dustbin. तो जब मतलब उन्होंने जब उनका क्रीमेशन होने वाला था उनको ले जाने वाले थे तो आ, सारी बर्ड्स आई और उन्होंने भी अपना आ, मतलब वो अपना वो दुख प्रकट किया। So that was the chapter. So thank you for watching this video. Thank you very much.